Hey guys, welcome back to my YouTube channel नौकरी तक वंस अगेन। गाइज आज के इस वीडियो हम लोग बात करने वाले हैं CBSE की तरफ से आई बड़ी भर्ती के बारे में। 2019 की आप सबसे बड़ी भर्ती कह सकते हैं इसको, जिसका ऑफिशियल notification भी डिपार्टमेंट की तरफ से जारी कर दिया गया है। यहाँ पे फॉर्म ऑनलाइन होना स्टार्ट हो चुका है एंड आप लोग भी जाके ऑनलाइन कर सकते हैं। विभिन्न पदों पर जो है बम्पर भर्ती होने वाली है, नंबर ऑफ वैकेंसीज बहुत ही ज़्यादा है। बात अगर हम क्वालिफिकेशन की कर लें तो आपकी क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ है, बीटेक है, ग्रेजुएशन है, कुछ भी आपने कर रखा है तो आप अप्लाई, अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि बहुत सारे पोस्ट के लिए अलग अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है। अपने क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग जो है अपना पोस्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। सपोज कीजिए अगर आपने बीटेक कर रखा है या डिप्लोमा कर रखा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए भी पोस्ट है। ठीक है, तो एक अपॉर्चुनिटी है एंड इस तरह की अपॉर्चुनिटी तो बहुत ही कम मिलती है। 2019 लास्ट चल रहा है, इसलिए इस तरह की वैकेंसी जो है बहुत ही कम देखने को मिलता है। तो एक अपॉर्चुनिटी आप लोगों के सामने आया है, तो इसके लिए आप आवेदन जरूर करें। तो इस वीडियो में हम इस वैकेंसी से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन जानेंगे कि कौन-कौन कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, सैलरी क्या होने वाली है, जॉब लोकेशंस क्या होने वाली है एंड सबसे अच्छी बात यह होगी कि इसका जो है एग्जाम जल्द से जल्द लिया जाएगा, ज्वाइनिंग भी जल्द से जल्द कर दिया जाएगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं एंड स्टार्ट करने से पहले बता दूं कि अगर आप नए हो तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि डेली बेसिस पे नई नई गवर्नमेंट जॉब्स की वैकेंसीज का अपडेट मिलता रहेगा। एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर प्रेस करना, तभी आपके पास notification आ पाएगा। एंड हमारा एक telegram का चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा। अगर आप ज़्यादा जॉब्स के अपडेट पाना चाहते हैं तो हमारे telegram को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ भी डेली बेसिस पे नई नई गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसीज का अपडेट मिलता रहता है। तो बिना किसी देरी के सबसे पहले मैं आप लोगों को उस Official notification पर ले जाना चाहूँगा जो कि जारी किया गया है CBSE की तरफ से। गाइज ये मैंने Official notification ओपन कर लिया है, देख सकते हैं central board of secondary education यानी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से ये recruitment आई है एंड इसका Official notification जो जारी कर दिया गया था 15/11 को जारी कर दिया गया है। फॉर्म ऑनलाइन होना भी स्टार्ट हो चुका है 15 तारीख से, तो आप ऑनलाइन कर सकते हैं। एंड अगर आप ये डाउनलोड करना चाहो Official notification तो कैसे डाउनलोड कर पाएंगे ये भी मैं आप लोग को बताने वाला हूँ। देख सकते हैं अलग अलग जो है पोस्ट के लिए, जैसे असिस्टेंट सेक्रेटरी की पोस्ट है, असिस्टेंट सेक्रेटरी IT की पोस्ट है, एनालिस्ट IT की पोस्ट है। उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं किस कास्ट के लिए कितनी पोस्ट है, देख सकते हैं एससी के लिए कितनी है, एसटी के लिए कितनी है, वो आप Official notification डाउनलोड करोगे आपको पता चल जाएगा। फिर यहाँ पे देख सकते हैं एनालिस्ट के लिए पोस्ट है, जूनियर ट्रांसलेटर हिंदी के लिए पोस्ट है, सीनियर असिस्टेंट के लिए, स्टेनोग्राफर के लिए, बहुत सारे पोस्ट के लिए recruitment है। यहाँ पे accountant, junior accountant, junior accountant, junior assistant के लिए recruitment है। फिर उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं टेबल एक vacancy distribution under PWD categories के लिए जो है, अगर पीडब्ल्यू कैटेगरीज की बात करें जो फिजिकली कुछ चैलेंजिंग लोग होते हैं, जैसे ब्लाइंडनेस जो है, विजन में प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए भी पोस्ट है, तो वो भी आप इजीली अप्लाई कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं table two vacancy distribution under PW categories, वो तो मैंने आपको बताया कि अगर फिजिकली चैलेंज्ड है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब रिजर्वेशन तो आपको पता ही है कि रिजर्वेशन जो है ओबीसी एससी एसटी को मिलता हुआ आया है, उसके बारे में बताया गया है। And online registration of the application देखो 15/11 से स्टार्ट हो चुका है, 15 नवंबर से। एंड लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट जो है 16 दिसंबर है, तो मेक श्योर कि 16 दिसंबर से पहले आप इस वैकेंसीज के लिए अप्लाई जरूर करना।
अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। अगर आप एक्स सर्विस मैन है तो भी आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आपको कुछ बेनिफिट्स मिल सकता है। And recruitment rules for the advertisement post, देखो recruitment का रूल्स क्या है इसके बारे में बताया गया। सपोज करें अगर आप असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए पोस्ट करते हैं तो इसके लिए एसेंशियल क्वालिफिकेशन देख सकते हैं, bachelors degree from a recognise university. अगर आपने ग्रेजुएशन, एक सिंपल सा ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा है तो आप असिस्टेंट सेक्रेटरी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एंड इसका एक्सपीरियंस वगैरह भी कुछ है तो आपके लिए अच्छी बात है, एक्सपीरियंस भी कर सकते हैं। बात अगर हम सैलरी की कर लें तो देख सकते हैं यहाँ पे सैलरी क्या मिलने वाला, holding apologies post regular basis in P W पे जो है पंद्रह हज़ार सोलह पंद्रह हज़ार छः सौ से उनचालीस हज़ार नौ सौ रुपये तक है। एंड ग्रेड की बात करें तो पैंसठ छियासठ सौ रुपये का ग्रेड होगा। अगर एक्सपीरियंस है तो आपको कुछ और एक्स्ट्रा सैलरी मिल सकता है, एक्सपीरियंस के बारे में भी बताया गया है। असिस्टेंट के लिए आप अप्लाई करते हो असिस्टेंट सिक्योरिटी के लिए तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन देख सकते हो क्या है। अगर बी बी टेक कर रखा है आपने या I T M S C कर रखा है, एम सी ए कर रखा है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी देख सकते हो, सेवन्थ पे के अकॉर्डिंग सैलरी आपको अच्छी मिलेगी, ठीक है। एनालिस्ट आईटी के लिए बात कर लें तो बीई बीटेक आपने कर रखा है, आईटी एमएससी कर रखा है तो आप इस पोस्ट के लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। अगर जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर की बात कर लें तो इसमें कुछ मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से विद हिंदी में, ठीक है। इंग्लिश एज ए कंपलसरी जो है आपका एक लैंग्वेज होनी चाहिए इंग्लिश। सीनियर असिस्टेंट की बात कर लें तो सीनियर असिस्टेंट बनने के लिए आपका जो है ग्रेजुएशन होना कंप्लीट होनी चाहिए। एंड इसमें कुछ टाइपिंग स्पीड भी मांगा गया है फोर्टी वर्ड्स पर मिनट्स के हिसाब से, यहाँ पे आप देख सकते हो। स्टेनोग्राफर के लिए देख सकते हो बैचलर्स डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए, प्लस एक स्किल होती है, स्किल टेस्ट होगी आपकी। अकाउंटेंट की बात कर लें तो अकाउंटेंट में यहाँ पे देख सकते हो बैचलर डिग्री डिग्री होनी चाहिए, कंप्लीट होनी चाहिए। फिर उसके बाद जो है जूनियर असिस्टेंट के लिए देख सकते हो, यहाँ पे जूनियर असिस्टेंट के लिए जो पोस्ट है वो सिर्फ ट्वेल्थ वालों के लिए, अगर आपने ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आप जूनियर असिस्टेंट के लिए ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। जूनियर अकाउंटेंट की बात करें तो इसमें भी बैचलर डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए। तो इस तरह से बहुत सारी वैकेंसीज के लिए जो है इसमें बताया गया है। अब अगर आप ओवर एज हो, सपोज करें कि आपके एज ज़्यादा हो रहा है तो आपको रिलैक्सेशन भी मिलता है, एस सी एस टी को फाइव ईयर्स, ओ बी सी को, पी डब्ल्यू डी को, तो एज रिलैक्सेशन भी मिलेगा, इसके लिए किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अब हम बात कर लेते हैं एग्जामिनेशन फीस की। अगर आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो आपको एग्जामिनेशन फीस के रूप में कितने रुपये पे, पे करना होगा। अगर आप अनरिजर्व कैटेगरी हो यानी जनरल हो, ओबीसी हो और E W E W S candidate हो, इकोनॉमिकली वीक सेक्शन के जो लोग होते हैं, फॉर ग्रुप ए पोस्ट के लिए, अगर ग्रुप ए पोस्ट के लिए अप्लाई करते हो तो पंद्रह सौ रुपये, ग्रुप ए पोस्ट देख लेना। अगर ग्रुप बी एंड सी के लिए अप्लाई करते हो तो आठ सौ रुपये, ठीक है। एंड यहाँ पे देखो S C S T P W D ex service man women regular C B S E employees के लिए फॉर्म फीस फ्री है, ठीक है। मोड ऑफ पेमेंट क्या होगा, आप कार्ड से कर दो, नेट बैंकिंग से कर दो, उसका सारा ऑप्शन दिया हुआ है। तो एक वैकेंसी है जिसका जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन दिया है, शॉर्ट में इन्फॉर्मेशन दिया है। अगर आप डिटेल्स में इन्फॉर्मेशन लेना चाह रहे हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहाँ से आप जो है इस ऑफिशियल notification को डाउनलोड कर लेना। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डाउनलोड करने के बाद आप इजीली अप्लाई कर सकते हो। पोस्ट मैंने आपको बता दिया, क्वालिफिकेशन बता दिया, सैलरी बता दिया। एंड जॉब लोकेशंस की बात करें तो जॉब लोकेशन भी इस ऑफिशियल notification में दिया गया है, तो आप एक बार डाउनलोड करके पढ़ लेना। तो गाइस फिलहाल आज के लिए इतना ही, फिर किसी नई वीडियो से मिलूंगा किसी नई अपडेट्स के साथ। Thank you so much.